Hello friends, this is Jyoti verma. Today I am going to start with gender school and society, जिसका आज हम करेंगे सेकेंड यूनिट। सेकेंड यूनिट का फर्स्ट पॉइंट है ये, जिसमें हम पढ़ेंगे gender studies के बारे में कि जो वुमेन स्टडी है वो gender studies में कैसे बदली। और इसका जो आ, हम बोलेंगे इसका जो टाइटल क्या है वो पैरा paradigm shift का है, जो एक तरीके से क्या बोला जाता है कि एक जो हमारी प्रथा है, एक तरीके से जो चीज़ चलती आ रही है उसको चेंज होना, उसका जो चेंज होना होता है वो paradigm shift होता है। मतलब एक जो हमने एक तरीके से अपने दिमाग में जो धारणा बना रखी है वो धीरे धीरे जब चेंज होने लगती है तो उसको बोलते हैं हम paradigm shift. यानी पहले क्या होता था कि women studies पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता था कि वोमेन्स को पढ़ाना है, लड़कियों को पढ़ाना है। लड़कियों को पढ़ाने के लिए बहुत सारे ऐसे आंदोलन भी हुए, बहुत सारे महापुरुषों ने उसके ऊपर सवाल भी उठाया और धीरे धीरे ऐसा हो गया कि आज मॉडर्न इंडिया में, मॉडर्न जो हमारा टाइम चल रहा है, मॉडर्न पीरियड चल रहा है, इसके अंदर अब हर कोई अपने हिसाब से किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ सकता है, कोई भी गर्ल एजुकेशन ले सकती है। तो ये चीज़ वुमेन स्टडी से gender studies में कैसे बदली, तो इसको आज हम देखेंगे, from women studies to gender studies. तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि paradigm shift क्या होता है। ये होता है एक प्रतिमान अथवा प्रभाव खो, मतलब जो एक प्रतिमान है वो अपना प्रभाव खो देता है, जो पहले की एक थिंकिंग है वो अपना जब प्रभाव खो देती है और दूसरा उसका स्थान ले लेता है, तो इसको बोलते हैं paradigm shift. मतलब मान लीजिए पहले हम, पहले हमारे समाज में क्या होता था कि हमें लड़कियों को नहीं पढ़ाना, लड़कियों को नहीं पढ़ाना चाहिए, लड़कियों को बाहर नहीं जाना चाहिए, लड़कियों को जॉब नहीं करनी चाहिए, लड़कियों को शिक्षा देनी ही नहीं है बिल्कुल भी, एक तरीके से ये होता था पहले। लेकिन अब क्या है, अब हर लड़की मतलब एक तरीके से हम कहते हैं कि जो मॉडर्न टाइम चल रहा है हमारा, इस टाइम पर किसी भी सब्जेक्ट को लेके कोई भी लड़की कोई भी कोर्स कर सकती है, कोई भी जॉब कर सकती है, बाहर आ जा सकती है, हर तरीके के राइट्स हैं, she has all rights, मतलब हर लड़की के पास अपने अपने राइट्स हैं। तो यही है कि उस मेंटेलिटी से लेके अब तक जो चेंज आया उसको हम बोलेंगे paradigm shift. यानी जो पहले का प्रतिमान था, जो पहले की सोच थी एक तरीके से, उसने अपना प्रभाव खो दिया है, उसका इफेक्ट अब लोगों पर नहीं पड़ता, उसकी जगह पर दूसरा एक, दूसरी एक थिंकिंग डेवलप हो गई है और उसको, उसने उसका स्थान ले लिया है। मतलब पहले वाली जो थी उसका स्थान अब वाली थिंकिंग ने ले लिया है। तो ये हमारा क्लियर हुआ कि paradigm shift क्या होता है।
नेक्स्ट हम देखेंगे कि वैदिक काल में कैसे क्या क्या प्रथाएँ थी, किस किस तरीके के एक गर्ल को लेके जो थिंकिंग थी वो किस तरीके की थी वैदिक काल में और वो कैसे परिवर्तित हुई। अब तक के टाइम के लिए वैदिक काल से हम स्टार्ट करेंगे और अब तक जो जो चेंजेस आए उनको हम पढ़ेंगे। तो वैदिक काल में क्या था? वैदिक पीरियड में सोशल रिस्पेक्ट यानी सामाजिक आदर। सेकंड है निर्णय लेने की स्वतंत्रता व क्षमता। तो निर्णय लेने की स्वतंत्रता व क्षमता किसके हाथ में थी? पुरुषों के हाथ में थी। सोशल रिस्पेक्ट जो थी, सामाजिक आधार, वो एक ऐसा था कि किसी भी गर्ल को हमें बाहर नहीं भेजना है, उनकी जो सोशल रिस्पेक्ट होगी वो कम हो जाएगी। नेक्स्ट है थर्ड, क्या शिक्षा लेनी लेना चाहती हैं सोलह वर्ष तक? मतलब जो लड़कियाँ होती थी क्या वो शिक्षा लेना चाहती हैं, ये एक क्वेश्चन खड़ा हो जाता था। चिकित्सा, राजनीति, कृषि, अस्त्रों का निर्माण, कला या वेद, ये सारे ऐसे उस टाइम पर सब्जेक्ट पढ़ाए जाते थे। नेक्स्ट है लैंगिक भेदभाव नहीं था। मतलब उस टाइम पर क्या था कि जो लैंगिक भेदभाव है वो नहीं था उस टाइम पे। gender एक तरीके से कुछ नहीं होता था, gender के लेवल पे कुछ भी नहीं माना जाता था। अगर वो शिक्षा लेना भी चाह रही है तो उस टाइम पर जो जो सब्जेक्ट्स हुआ करते थे उस टाइम पर शिक्षा दिलाई जाती थी उनको। फिफ्थ था कुप्रथाएँ व रूढ़िवादिता नहीं थी, यानी स्टीरियोटाइप नहीं थी उस टाइम पर। तो इसके बाद क्या है, सिक्स हमारा राजनीतिक भागीदारी नहीं, राजनीतिक भागीदारी एक होती थी उस टाइम पे, क्योंकि कई बार ऐसा हुआ है कि जो पहले के टाइम पर वैदिक पीरियड में भी जो महिलाओं की स्थिति है वो हमने देखी है, उसमें ये डिस्क्रिमिनेशन वाली भावना नहीं थी पहले। नेक्स्ट है हमारा सेवेंथ, आर्थिक संसाधनों पर नियंत्रण। आर्थिक संसाधनों पर नियंत्रण होता था, जो इकोनॉमिक रिसोर्सेज होते थे उन पर नियंत्रण होता था। यज्ञ भी अधूरा होता था, मतलब अगर किसी किसी भी लेडी को यज्ञ में नहीं बैठाया गया, जैसे हम एज एन एग्जाम्पल हम लेते हैं कि जब श्री राम ने एक अपना यज्ञ रखा रखा था और सीता माता को उन्होंने वन में भेज दिया था, जब लवकुश का जन्म हुआ था तब उन्होंने जो यज्ञ रखा था उस टाइम पर सीता की एक सोने की मूर्ति बनवाई गई थी, तब जाके वो यज्ञ कंप्लीट हुआ था। तो उस टाइम पर, उस टाइम का हम एग्जाम्पल ले सकते हैं वैदिक काल का। और इस चीज़ की इम्पोर्टेंस थी उस समय पे कि एक स्त्री का बहुत बड़ा रोल है हमारे समाज में। नेक्स्ट है ऋग्वेद के बहुत से ग्रंथ महिलाओं द्वारा लिखे गए। जो ऋग्वेद था उसके बहुत से ग्रंथ जो थे वो महिलाओं के द्वारा लिखे गए। और लास्ट है हमारा आजीवन ब्रह्मचारिणी। नेक्स्ट हम देखेंगे मुस्लिम पीरियड यानी मेडिवल टाइम पे जो मुस्लिम पीरियड आया उसके अंदर क्या था, इसके अंदर सबसे पहले था मदरसों का निर्माण कराया गया, मदरसों की स्थापना कराई गई, मतलब शिक्षा को और ज़्यादा बढ़ावा मिला उस टाइम पे। तो मदरसों का निर्माण हुआ, मदरसों की स्थापना कराई गई, पुरुषों के लिए मदरसों का निर्माण कराया गया था। उस टाइम पर महिलाओं का कोई भी रोल नहीं था, महिलाओं को मदरसों में नहीं भेजा जाया करता था पढ़ने के लिए। तो ये जो पुरुषों का, पुरुषों के लिए मदरसों का निर्माण कराया गया। थर्ड है महिलाएँ वंचित रहीं शिक्षा से उस समय पर, मतलब महिलाएँ उस समय पर मदरसों में पढ़ने नहीं जाया करती थी, महिलाएँ वंचित शिक्षा से।
फोर्थ है, मौलवी द्वारा बड़े घरों की लड़कियों को घर में बुलाकर ही शिक्षा दिलवाते थे। तो उस टाइम पर क्या होता था, मौलवी जो होते थे वो मदरसों में जो शिक्षा देते थे वो घर पर आके भी एक तरीके से होम ट्यूशन जो होता था वो घर पर आकर लड़कियों को शिक्षा देते थे। वो भी कब होता था, जब बड़े घरों से अगर ऐसा कुछ उनको पता चलता था कि वहाँ पर हमें किसी लड़की को पढ़ाने जाना है जो घर से बाहर नहीं निकल सकती, तो उनको वो घर पे ही पढ़ा कर आते थे। फिफ्थ है हमारा, मकतब में छोटी लड़कियाँ शिक्षा लेती थी। मतलब मकतब होते थे उस टाइम पर जिसमें छोटी लड़कियाँ शिक्षा लेती थी, बड़ी लड़कियों को बाहर नहीं जाने दिया जाता था। सिक्स्थ है हमारा इसमें आम स्त्रियाँ घरेलू कार्य करती थी। जो नॉर्मल, एक नॉर्मल पीपल होता है वो क्या है, उनको सिर्फ जो लेडीज होती थी उनके घरों की आम, जो आम स्त्रियाँ होती थी वो क्या होती थी, घरेलू कार्य ही करती थी। उनके पास कोई ऐसी स्किल नहीं होती थी कि वो बाहर जाकर कोई काम कर सके। सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, खाना बनाना इत्यादि कार्य वो करती थी, जो एक बोला जाता है कि गर्ल्स को ये सारे काम आने चाहिए। नेक्स्ट है, पुनर्विवाह नहीं होता था। उस टाइम पर क्या होता था कि अगर कम एज में भी अगर उसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो उस टाइम पर पुनर्विवाह नहीं होता था, उसको वैसे ही रहना है लाइफ टाइम। बाल विवाह होता था उस टाइम पे। मुस्लिम काल में क्या होता था, बाल विवाह भी कराया करा दिया जाता था उस टाइम पे, पहले के टाइम पे, लेकिन अब नहीं है ये चीज़। किसी भी उम्र के लड़के से विवाह, बड़ी उम्र मतलब बड़ी उम्र के लड़के से भी छोटी उम्र की लड़की का विवाह हो जाया करता था। इलेवेंथ है इसी में अ, अमान्य, मतलब इसके अंदर क्या था, सती प्रथा। सती प्रथा उस टाइम पर बहुत चली थी। नेक्स्ट है इनके अंदर आ, कि बिल, आ, जो विलियम बेंटिंक थे और राजा राम मोहन राय थे, जब अंग्रेजों का टाइम था उस टाइम पर विलियम जो बेंटिंक थे उन्होंने राजा राम मोहन राय के साथ मिलकर ऐसे कुछ नियम स्थापित किए जिनका मतलब जिनको पहले की प्रथाओं को तोड़ने के लिए यूज किया गया। मतलब बहु जो विधवा विवाह था इसको उन्होंने स्टार्ट किया कि विधवा है अगर वो उसकी एज ऐसी है कि अभी उसको दूसरा विवाह कर लेना चाहिए, तो इस चीज़ को उन्होंने हटाया समाज से, सती प्रथा को हटाया। उसके बाद क्या हुआ, बाल विवाह को हटाया कि जब तक उसकी एज नहीं हो जाती, कम से कम वो एटीन प्लस नहीं हो जाती, तब तक उसका विवाह नहीं किया जाएगा किसी भी लड़की का। जाति प्रथा को हटाया गया, कास्टिज्म को हटाया गया। उसके बाद क्या था, महिलाओं के अधिकार से लोगों को जागरूक कराया कि महिलाओं के क्या-क्या अधिकार होते हैं, उनको अवेयर, मतलब महिलाओं को अपने अधिकारों के प्रति अवेयर कराया। उसके बाद प्रॉपर्टी का अधिकार दिया गया और भ्रूण हत्या को खत्म किया गया। मतलब ये कुछ ऐसे नियम समाज से हटे उस टाइम पर जो राजा राम मोहन राम, मोहन राय के टाइम पर थे, और विलियम बेंटिंक यानी इन्होंने इनका समर्थन दिया था उस टाइम पे। ऐसे ही आगे है बंगाल में 1929 में रेगुलेशन लाया गया कि सती प्रथा हटाई जाए। बंगाल के अंदर 1829 में ऐसा रेगुलेशन आया था कि सती प्रथा नहीं होगी उस टाइम पे। नेक्स्ट है 1881 में क्या हुआ, 1881 में मदरसा और बीएचयू, बीएचयू जो एक यूनिवर्सिटी है, बीएचयू की स्थापना हुई, स्त्रियों की शिक्षा में सुधार आया उस टाइम पर।
नेक्स्ट है अंग्रेजी सरकार का प्रयास, मतलब अंग्रेजी सरकार जैसे ये विलियम बेंटिंक थे, ये भी बेंटिंग, ये क्या थे, अंग्रेजी सरकार में ही थे। उस समय पर इन्होंने राजा राम मोहन राय का समर्थन किया था इसके अंदर। मिशनरियों के प्रयास, मतलब जो मिशनरी आए थे, जो ये ब्रिटिशर्स थे उस टाइम के, तो उस समय पर जो कुछ प्रयास किए गए लड़कियों की शिक्षा के लिए वो बहुत ही प्रभावपूर्ण रहे। नेक्स्ट है ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने जो कोलकाता में कुछ अभियान चलाए थे उसके अंदर वो काफी सफल हुए स्त्रियों की शिक्षा के लिए। नेक्स्ट है 1851 में ईसाई मिशनरी 371 बालिका विद्यालय, 371 बालिका विद्यालय उस समय पर बने और उसके बाद 11,293 शिक्षा प्राप्त कर रही लड़कियां थी उस टाइम पे। नेक्स्ट हम देखेंगे कि जो वुमेन स्टडी थी उसको जनरल स्टडी तक लाने के लिए कितना क्या-क्या उस टाइम पर ऐसे आंदोलन वगैरह चलाए गए या किन-किन लोगों ने इसका विरोध किया, जो एक तरीके से सिर्फ आ, महिला की स्टडी पर बेस था उसको वहां तक लाने के लिए जो paradigm shift है वो क्या-क्या है, किस-किस तरीके से सोच समाज में लोगों की बदली। लॉर्ड डलहौजी जो थे, लॉर्ड डलहौजी ने महिला शिक्षा पर जोर दिया और उसके बाद क्या था, मुंबई में विद्यालय, मद्रास में विद्यालय, मतलब मुंबई में बहुत से विद्यालय खोले गए और मद्रास में भी कई विद्यालय खोले गए। उसके बाद है हंटर आयोग आया, मतलब पब्लिक फंड से महिला शिक्षा में योगदान। हंटर आयोग में क्या था कि पब्लिक फंड से ही जो आ, आ, महिला है उनकी शिक्षा में योगदान दिया जाएगा। नेक्स्ट है अनुसूचित जाति, जो एसटी होते हैं, एसटी एसटी महिलाएं जो होती हैं, अनुसूचित जाति की महिलाएं भी शिक्षा में वंचित थी, तो उनको भी शिक्षा का जो एक शिक्षा की जो इम्पोर्टेंस होती है उससे जागरूक कराया गया और उनको भी शिक्षा दिलाई गई। नेक्स्ट है 1961, 19, 1916, 1916 में क्या था, ले, लेडी हार्डिंग जो यहाँ पर हॉस्पिटल है दिल्ली में, उसमें क्या था, उसी नाम से स्कूल, सबसे पहले स्कूल ही बना था लेडी हार्डिंग स्कूल, उसकी स्थापना हुई। उसमें फिर लड़कियों की शिक्षा के लिए बहुत ज़्यादा ऐसे सोर्सेज यूज़ किए गए जिससे मतलब अवेयरनेस फैले, मतलब बहुत ज़्यादा अवेयर हों लड़कियां। और इसका पर्पस भी यही था कि लड़कियों को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाना है लेडी हार्डिंग स्कूल में। 1904 में क्या था, 1904 में था श्रीमती एंटी बेसेंट जो थी, उन्होंने बनारस में सेंट्रल हिंदू विद्यालय की स्थापना की और उसके बाद इंडियन वुमेन एसोसिएशन की भी स्थापना हुई। नारी शिक्षा का प्रसारण हुआ। Two thousand twenty one thousand nine hundred fifty six primary schools बन चुके थे उस टाइम पर और 19 कॉलेजेस बनाए गए थे, जिसका पर्पस क्या था कि gender women study को gender studies तक लेकर जाना।
नेक्स्ट है, विवाह आयु बढ़ाया जाए। विवाह की आयु बढ़ाई गई उस समय पे कि जो विवाह की आयु है उसमें उसको और बढ़ाया जाए ताकि कम एज में लड़कियों का विवाह ना हो। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी द्वारा भी आंदोलन चलाए गए, ऐसे बहुत से आंदोलन हुए उस टाइम पर जो एक तरीके से वोमेन स्टडी को लेके बहुत ज़्यादा ही एक तरीके से सक्सेस हुए वो। नेक्स्ट है, आज़ादी के बाद लोकतांत्रिक भारत यानी डेमोक्रेटिक जो इंडिया था, इसमें भी समानता समानता पर ध्यान दिया गया कि समानता हो, इक्वालिटी हो, गरीबी हटे यानी पॉवर्टी हटे, बेरोजगारी हटे, जनसंख्या में एक तरीके से कम ज़्यादा वृद्धि ना हो, वो इक्वालिटी में रहे एक तरीके से। नेक्स्ट है, सामाजिक कुरीतियाँ हटे, लैंगिकता जो एक तरीके से gender पर सेक्सुअलिटी बेस्ड था, ये चीज़ें ऐसी इस तरीके की जो थिंकिंग है वो हटे हमारे समाज से, भेदभाव यानी डिस्क्रिमिनेशन हटाया जाए इत्यादि। मतलब ये सारी बात रखी गई आज़ादी के बाद लोकतांत्रिक भारत में, जिन चीज़ों पर ध्यान दिया गया। नेक्स्ट है कि women studies is a subject what they added in during freedom time. मतलब जो women studies है उन्होंने एक सब्जेक्ट ऐड किया जो ऐड किया गया कब, फ्रीडम के टाइम पर, कि जो women studies है, women studies तो है ही, लेकिन उसको gender studies तक लाना एक तरीके से बहुत बड़ा टारगेट था। तो इसके अंदर क्या है, सिक्स टू जो women studies थी उनके उनके लिए क्या क्या चीज़ें थी, क्या क्या प्रोविजंस बनाए गए थे। सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स जो होती है निःशुल्क शिक्षा होगी, व्यावसायिक शिक्षा होगी यानी वोकेशनल एजुकेशन होगी, स्कॉलरशिप की एक उनके पास एक तरीके से क्या होगा कि स्कॉलरशिप उनको दी जाएगी, ये सुविधा भी उनको दी जाएगी, महिला विद्यालय होंगे अलग, अडल्ट एजुकेशन दी जाएगी। और 1968 में शिक्षा नीति जो आई थी उसके अंदर भी बहुत से ऐसे प्रोविजंस, बहुत से ऐसे प्लान्स बनाए गए थे जिसके अंदर जो लड़कियों की शिक्षा है, वोमेन एजुकेशन है, women studies है, उस पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया। और लास्ट है, पंचवर्षीय योजनाओं में स्त्री की बात की गई। पंचवर्षीय जो योजनाएं थी उसमें भी स्त्री की बात की गई कि जो स्त्रियां हैं उनको पढ़ उनको पढ़ाना कितना ज़्यादा समाज में इम्पोर्टेंट है। सो, आज हमने बात की कि paradigm shift किस तरीके से जो हमारी थिंकिंग है वो किस तरीके से बदली और धीरे धीरे महिलाओं की शिक्षा में इतना ज़्यादा इंक्रीज हुआ, महिला की जो शिक्षा दर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ी। So thank you so much for watching this video. मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। And please share this video in your educational B Ed groups. Thank you.